हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना Ages का जो मैथ का सेक्शन है उसमें आयु वाला सेक्शन को आगे कंटिन्यू करेंगे। हम लोग का आज प्रैक्टिस का सेशन टू है दोस्त। हम लोग सारा क्वेश्चन जो Competition में आया हुआ है, किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है, हम लोग उसको ले रहे हैं। कुछ और भी हम लोग प्रॉब्लम को ट्राई करेंगे जो थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने का, ताकि समझेंगे कैसे सॉल्व किया जाए, उसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे। क्वेश्चन बोलता है कि 16 वर्ष पहले 16 वर्ष पहले मेरे दादा की आयु मेरी आयु से आठ गुनी अधिक थी। शब्द को समझिएगा दोस्तों, हम जो बोलना चाह रहे हैं। क्वेश्चंस अगर नहीं समझेंगे तो बनाना कठिन हो जाएगा। 16 वर्ष पहले मेरे दादा की आयु मेरी आयु से कितनी? आठ गुनी अधिक थी। आठ गुनी नहीं थी, आठ गुनी अधिक थी। पहला चीज। दूसरा बोलता है आठ साल बाद मेरे दादा की आयु मेरी तीन गुनी रह जाएगी। मतलब जो मेरी आयु होगी आठ साल के बाद वो कितनी हो जाएगी? मेरे दादा की आयु मेरे से तीन गुनी हो जाएगी। तो आठ साल पहले मेरे और दादा की आयु का अनुपात क्या? अब सोच रहे होंगे सर कितना पेचीदा क्वेश्चन है। थोड़ा सा है, वर्ड को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन तो आपके स्क्रीन पे होगा, बट क्वेश्चन को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज जब तक आप समझेंगे नहीं, it is quite difficult for anyone, not only I am talking to you, it is difficult for anyone, हर के लिए ही कठिन हो जाएगा नहीं समझेंगे तो। चलिए यहां पर सवाल कर, बताते हैं। सोलह वर्ष पहले मान लेते हैं कि मेरी वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी? मेरी वर्तमान आयु एक्स, मेरी वर्तमान आयु एक्स मान लेते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे दोस्त, इसको हम लोग टू वेरिएबल में भी बना सकते हैं और वन वेरिएबल में भी बना सकते हैं। जब तक संभव है वन वेरिएबल में ट्राई करेंगे सॉल्व करने का, अगर नहीं बनेगा तो फिर टू वेरिएबल लेंगे, ठीक है। हम कोशिश कर रहे हैं इसको वन वेरिएबल में सॉल्व करने का। मेरी वर्तमान आयु कितनी हो गई भैया? एक्स हो गई। अब सोलह साल पहले मेरी आयु कितनी है? सोलह साल पहले मेरी आयु कितनी हो गई बाबू? एक्स माइनस सोलह। सोलह साल पहले मतलब मेरी जो आयु है उसमें सोलह साल घटा देंगे तो सोलह साल पहले हो गया। क्या बोलते हैं, सोलह साल पहले मेरी जो आयु है, दादाजी की आयु मेरी आयु से कितनी थी? आठ गुनी अधिक थी। तो दादाजी की आयु सोलह वर्ष पहले, सोलह साल पहले मेरे के जगह पर अब दादाजी की आयु, दादाजी की आयु क्या थी? मेरी आयु से, ये मेरी आयु से कितना? आठ गुनी अधिक थी, मतलब मेरी आयु प्लस आठ गुना मेरी आयु, मेरी आयु से आठ गुनी अधिक थी। क्लियर है? ये चीज को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट। नहीं समझेंगे तो ये हम लोग क्या करते, आठ गुनी कर देते, सीधे हम लोग यही लेके बनाते, ये हम लोग ऐड ही नहीं करते। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर दीजिए। तो x माइनस सोलह प्लस एट एक्स माइनस सोलह अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस, अब इसको कर देंगे तो आठ एक नौ एक्स माइनस एक सौ चौवालीस। ये कब हो गया? दादाजी की आयु सोलह साल पहले। ठीक है, तो दादाजी की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी? दादाजी की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी? मतलब ये तो आयु है सोलह साल पहले की ना, वर्तमान में क्या हो जाएगी? उसमें सोलह साल जोड़ दीजिए। क्या करेंगे? सोलह साल जोड़ दीजिए, हो जाएगा। कितना आ गया? नाइन एक्स माइनस अट्ठाईस अट्ठाईस। कोई दिक्कत? वर्तमान आयु निकल गई। तो क्या बोलता है कि आठ साल बाद, यानी वर्तमान में आठ साल जोड़ देंगे तो आठ साल बाद हो जाएगा ना। तो आठ साल बाद, आठ साल बाद मेरी आयु, दादाजी की आयु, दादाजी की आयु कितनी हो जाएगी? ये जो क्या है उनकी वर्तमान आयु है प्लस आठ, जिसे हम आठ में जोड़े आठ से जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? Nine x minus one twenty. ठीक है, अब क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन बोलता है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हम लोग करते हैं, क्या बोलता है? दादा मेरी आयु, मेरी आयु कितनी है भैया? कहाँ गया मेरी आयु? वर्तमान आयु आठ साल बाद एक्स प्लस एट। दादाजी की आयु कितनी निकल गई? नौ एक्स माइनस वन ट्वेंटी। क्या बोलता है कि मेरी जो आयु, दादाजी की जो आयु है मेरी आयु की तीन गुनी हो गई। दादाजी की आयु कितनी हो गई? तीन गुनी है। तो हम अपना में तीन से गुना कर लेंगे या दादाजी में तीन से भागा देंगे, दोनों बराबर हो जाएगा। तो हम मान लेते हैं हम अपना में ही तीन से गुना कर लेते हैं, तो मेरा क्या हो गया? दोनों का बराबर हो गया। तो क्या हो गया? थ्री एक्स प्लस आठ तीन चौबीस बराबर नौ एक्स माइनस एक सौ बीस। इसको सॉल्व कर दो, क्या हो जाएगा? तो नौ एक्स में इधर कर दो तो कितना हो जाएगा? नौ एक्स माइनस थ्री एक्स बराबर एक सौ बीस प्लस चौबीस। इन है एक सौ बीस प्लस चौबीस, ठीक तो है। क्या हो गया, सिक्स एक्स बराबर एक सौ चौवालीस, क्या निकल गया, एक्स बराबर एक सौ चौवालीस अपॉन छः, छः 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 शून्य बारह, छः छः चौके चौबीस इक्वल टू चौबीस निकल गया। तो मेरी वर्तमान आयु कितनी हो गई, मेरी वर्तमान आयु एक्स बराबर चौबीस और दादाजी की, दादाजी की आयु कितनी है वर्तमान आयु, दादाजी की वर्तमान आयु है नाइन एक्स माइनस एक सौ अट्ठाईस, सही ना है। इसको सॉल्व कर दीजिए, nine into twenty four minus one twenty eight कितना हो जाएगा, नौ चौके छत्तीस की छः हाथ में तीन, नौ दूनी अठारह, तीन इक्कीस, आठ आठ सोलह के छः हाथ में एक, सॉरी आठ आठ सोलह के हाथ में एक, आठ दस ग्यारह ग्यारह में ठीक है, अट्ठासी आ गया दोस्त, ठीक है। अब बोलता है कि आठ साल पहले हम लोग दोनों के एज में क्या अनुपात था, तो आठ साल पहले मेरी आयु क्या हो जाएगी, आठ साल पहले मेरी आयु कितनी अभी चौबीस माइनस आठ बराबर सोलह, और दादाजी की अट्ठासी माइनस आठ बराबर अस्सी, दोनों का अनुपात निकालो, मेरी अपॉन दादाजी, हम कितना है सोलह यहाँ पर और दादाजी का अस्सी, सोलह अपॉन अस्सी, सोलह पंचे एक बटे पाँच, यानी कि वन इज टू फाइव। ठीक है दोस्त, अब हम लोग अगला क्वेश्चन लेते हैं। पिता का वर्तमान जो उम्र है, क्वेश्चन क्या है, पिता का वर्तमान उम्र अपने बड़े बेटे से, ठीक है, इसमें दो बेटा है, बड़ा बेटा छोटा बेटा, तो पिता का जो वर्तमान उम्र है बड़े बेटे से वर्तमान उम्र के दुगना है, ठीक है। पिता का जो उम्र है बड़े बेटे से कितना है, दुगना है, तो इसको ऐसे मानेंगे, पिता का ही एज मान लेते हैं, ठीक है। पिता का वर्तमान आयु कितना मान लें, एक्स मान लेते हैं, पिता की वर्तमान आयु, ठीक है, एक्स मान लेते हैं। तो बड़े बेटे का आयु क्या हो जाएगा, बड़े बेटे का आयु क्या हो जाएगा, बड़े बेटे का आयु कितना है? पिताजी का एज कितना है? बड़े बेटे से दुगना है, यानी बड़े बेटे का क्या है? पिताजी से आधा है। तो हम यहाँ पर एक्स बटा दो मान लेते हैं, आधा कर देते हैं। बेटा की उम्र क्या हो गया? क्योंकि बेटे का दुगना है ना, तो एक्स, एक्स बटा दो में दो से गुना करेंगे तो एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब बोलता है दस साल बाद, दस साल बाद, तो दस साल बाद बेटा का आयु क्या हो जाएगा? दस साल बाद पिता का आयु, दस साल बाद पिता की आयु एक्स प्लस टेन, दस साल बाद यही हो जाएगा ना जी। और बेटा का आयु क्या हो जाएगा? इसका भी प्लस टेन हो जाएगा बड़े बेटे का, x plus ten, sorry x by two plus ten, ठीक है, बेटे का हो जाएगा ये। अब बोलते हैं पिता की जो आयु है दस साल बाद छोटे बेटे की आयु का तीन गुना है, तो छोटे बेटे का आयु क्या हो जाएगा दस साल बाद? छोटे बेटे का आयु, छोटे बेटे का आयु कितना हो जाएगा? बाप का तीन गुना है ना, ठीक है, छोटे बेटे का आयु निकल गया। यानी कि दस साल बाद पिता की आयु एक्स प्लस टेन, बड़े बेटे का आयु x by two plus ten, और छोटे बेटे का आयु कितना था? पिताजी, छोटे बेटे का आयु से पिताजी का आयु तीन गुना था, तो पिताजी में तीन से भागा दे दिए तो छोटे बेटे का आयु निकल गया दस साल बाद। अब बोलता है दोनों भाई के उम्र में पंद्रह साल का अंतर है। भैया पंद्रह साल का अंतर हमेशा रहेगा, आज भी रहेगा, दस साल पहले भी रहेगा, दस साल बाद भी रहेगा, हमेशा दोनों भाई के एज में कितना का अंतर रहेगा? पंद्रह साल का। तो यहां पर क्या करिए, बड़े भाई में से छोटे भाई को घटा दीजिए, पंद्रह साल निकल जाना चाहिए। तो पूछता क्या है, पिताजी की आयु निकाले, हमको एक्स का वैल्यू चाहिए, यही हमको निकालना है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोलता है, बड़ा भाई x by two plus ten minus छोटा भाई ये x plus ten by three बराबर पंद्रह। सॉल्व कर दीजिए, एक्स का आंसर आ जाएगा, यानी कि एक्स प्लस बीस upon two minus x plus ten upon three is equal to fifteen. Solve कर दीजिए, एलसीएम ले लीजिए, छः तीन दूना छः, three x plus sixty minus तीन दूना छः, टू एक्स माइनस दस दूना बीस बराबर फिफ्टीन। थ्री में से टू गया, x plus forty is equal to fifteen into six, पंद्रह छक्का नब्बे, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, ninety minus forty is equal to fifty years. X क्या था, पिताजी थे ना, पिताजी का ही पूछ रहा है, पिता का आयु पूछा नब्बे साल, पचास साल सॉरी, एक बराबर नब्बे माइनस चालीस इक्वल टू फिफ्टी ईयर्स। क्लियर है? ठीक है। सवाल ये बोलता है ए और बी दो मित्र हैं, ए और बी दो मित्र हैं, दोनों के उम्र में जो अंतर है वो तीन साल का है। तो मान लेते हैं ए का आयु ए ही मान लेते हैं और बी का आयु बी ही मान लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है? एज, एज कितना मान लें, ए मान लेते हैं, और बी का एज मान लेते हैं कितना, बी ही मान लेते हैं। ठीक है, ए का ए और बी का बी, दोनों में अंतर क्या हो गया, ए माइनस बी बराबर कितना मान लेते हैं, तीन, जो गिवन है, ये क्या है, गिवन है। ठीक है, अब बोलता है कि ए के जो पिताजी हैं, ए के पिताजी जो हैं उनका जो उम्र है अपने बेटे के उम्र का दुगना है, तो पिताजी का क्या हो जाएगा, एज फादर का एज कितना हो जाएगा, एज ऑफ एज फादर कितना हो जाएगा, ए का दुगना है यानी कि टू ए, ए का दुगना यानी कि टू ए। और बोलता है एज ऑफ बीज सिस्टर, बी की बहन का जो एज है ना, बी की जो बहन है अपने भाई का उम्र का आधा है, यानी कि उसकी बहन से इसका उम्र दुगना है। कुछ भी बोल लीजिए, अगर हम आपसे दुगना बड़े हैं इसका मतलब क्या हो गया, आप मेरे आधे उम्र के हैं। अगर मेरा उम्र बीस है तो आपका उम्र दस है, अगर आपका दस है तो मेरा बीस है। हम आपसे डबल हैं या फिर आप मेरे आधे हैं, ऐसे ही होता है। तो एक बी का जो बहन है, बी के जो बहन है उसका उम्र क्या होगा, बी के उम्र का आधा होगा। तो बी का उम्र कितना था भैया, बी था ना, तो क्या हो जाएगा, बी बटा टू, आधा कर देते हैं, बी का उम्र का आधा। क्लियर है? अब क्वेश्चन क्या बोलता है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोलता है कि पिता और ये जो फादर है और जो सिस्टर है, फादर को यहाँ पर एफ बोला है और सिस्टर को एस बोला है, तो according to question F minus S is equal to forty, F minus S is equal to forty. तो क्या होगा दोस्त, दिमाग लगाइए, बताइए। यहाँ थर्टी कर दीजिए, ठीक है। हाँ, तो क्या करिए, सॉल्व कर दीजिए, सिंपल करना क्या है, ए के जगह पे टू ए रख दीजिए एफ के जगह पे, और बी के जगह पे बी बाई टू रख दीजिए, क्या फर्क पड़ता है भैया, तीस। एलसीएम लीजिए, दो दूनी चार ए माइनस बी बराबर तीस, सॉल्व कर दीजिए, फोर ए माइनस बी बराबर तीस दूना साठ। एक इक्वेशन ये हो गया, एक इक्वेशन ये हो गया, दोनों को सॉल्व कर दीजिए। तो क्या कर दीजिएगा, दोनों को जड़ ऐड कर दीजिए, देखिए दो वेरिएबल है ना भैया, एक ए एक बी, दो वेरिएबल हो गया है। तो फ्रॉम इक्वेशन वन प्लस टू से वन और टू को दोनों को जोड़ दीजिए, तो ए माइनस बी बराबर थ्री और फोर ए माइनस बी बराबर सिक्सटी। जोड़ने से काम चलेगा नहीं भैया, नहीं काम चला तो घटाइए, कटाना है ना हमको, कटा देंगे तो माइनस प्लस माइनस कट गया, यहाँ क्या हो गया minus three A is equal to minus fifty seven, therefore A is equal to what minus fifty seven upon minus three, minus minus cut गया, उन्नीस तिया संतावन, उन्नीस आ गया, यानी ए का उम्र उन्नीस आ गया। ए का उम्र उन्नीस आ गया तो बी, बी का उम्र की एज क्या हो जाएगा, बी का एज क्या हो जाएगा थ्री प्लस उन्नीस, ए माइनस बी था ना, तो बी बराबर क्या हो जाएगा A minus three, A minus three ऐसा नहीं होगा, ऐसा होगा ए माइनस थ्री बराबर सोलह तीन उन्नीस, ये निकल गया ए और बी का एज। ठीक है, from equation one, from equation one B बराबर क्या हो जाएगा ए माइनस थ्री, यही होगा ना, क्लियर है। बोलता है कि बाप एक बेटा है, दोनों को उम्र का सम कितना है अस्सी साल। ठीक है, दोनों का उम्र का सम कितना है दोस्त अस्सी साल है। तो यहाँ पर अगर मान लेते हैं पिता है, यहाँ पर पुत्र है, दोनों का उम्र क्या मान लीजिएगा, फादर को एफ मान लीजिए, बेटा को सन मान लीजिए, दोनों का यही मान लेते हैं, जल्दी जल्दी बन जाएगा हमारा। एफ सम कितना है अस्सी साल, father plus son is equal to eighty years. अब बोलता है जो पिता पुत्र का जो उम्र है उसका अगर डबल कर देते हैं, दुगना जो है बाप से दस साल अधिक हो जाता है। अगर बेटा को डबल कर दें, बेटा क्या है टू एस है, अगर एस को टू एस बना दें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अगर बेटे का उम्र का दुगना बाप के उम्र से दस साल अधिक हो जाता है, तो बाप में दस जोड़ देंगे तब दोनों बराबर हो जाएगा ना। बाप में अगर हम दस जोड़ देंगे तो दोनों बराबर हो गया, क्योंकि बेटा का दुगना पिताजी के उम्र से दस साल ज्यादा है, तो दस जोड़ दिए, सॉल्व कर दीजिए इसको, क्या हो जाएगा एस बराबर क्या हो जाएगा F plus ten upon two. अब इसका वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, इसको वन इसको two, from equation one इसको और इजी बना दें क्या दोस्त, इसको थोड़ा सा इजी बना देते हैं, फट से हो जाएगा दोस्त। देखिए इसको थोड़ा सा इजी कर देते हैं, जल्दी सॉल्व करने के लिए कर दे रहे हैं इसको, एकदम जल्दी सॉल्व हो जाएगा। इसको इतना से बेहतर है इसको ऐसे कर दीजिए, टू एस माइनस एफ बराबर दस कर दीजिए, इसको इक्वेशन टू कर दीजिए, ठीक है। अब दोनों को इसको जोड़ दीजिए, from equation one plus two, दोनों को ऐड कर दीजिए। देखिए कितना फट से आंसर आ जाएगा, एट्टी और टू एस माइनस एफ बराबर टेन, दोनों को ऐड करना है, ऐड कर देंगे तो ये प्लस माइनस में कट जाएगा, दोनों ऐड कर देंगे थ्री एक्स बराबर नाइन्टी, तो एक्स बराबर क्या होगा ninety upon three thirty. S है ना, यहाँ पर एस है दोस्त, एस निकल गया, एस बराबर थर्टी आ गया, यानी एस बराबर थर्टी आ गया। तो फादर का एज क्या निकल जाएगा, यहाँ पर रख दीजिएगा थर्टी, तो फादर का एज क्या हो जाएगा eighty minus thirty is equal to fifty, fifty. यहाँ फादर का एज फिफ्टी ईयर्स, अब बेटा का एज थर्टी ईयर्स, ठीक है, निकल गया। देखिए दोस्त क्वेश्चन कोई भी टफ नहीं है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है and you will get the answer. फिर पिता पुत्र है, पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, थ्री इज टू वन है दोस्त। कितना है, पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, three is to one, three is to one दिया है। बोलते हैं चौदह साल, चौदह साल क्या बाद पिता और पुत्र की आयु जो होगी कितनी हो जाएगी, टू इज टू वन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, टू इज टू वन, चौदह साल बाद। तो let the ratio be x, हमेशा याद रखते हैं, let the ratio be x, तो क्या हो जाएगा, पिता का आयु थ्री एक्स और एक्स हो जाएगा थ्री एक्स अपॉन एक्स, चौदह साल बाद चौदह प्लस चौदह, after fourteen years, after fourteen years क्या हो जाएगा, पिता का उम्र और पुत्र का अनुपात कितना हो जाएगा, टू इज टू वन हो जाएगा। चौदह जोड़ दिया ना दोनों में, अरे भैया पिता में भी चौदह साल जोड़ दिया, बेटा में भी चौदह साल जोड़ दिया, तो दोनों का अनुपात क्या हो जाएगा, टू इज टू वन हो जाएगा, पिता अपॉन पुत्र। यहाँ क्या है, पिता है और नीचे क्या है, पुत्र। सॉल्व करें, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री एक्स प्लस फोर्टीन बराबर टू एक्स प्लस चौदह दूनी अट्ठाईस, तो इसको इधर कर दीजिए, इसको इधर कर दीजिए, three x minus two x बराबर अट्ठाईस माइनस चौदह, क्या हो जाएगा, एक्स बराबर चौदह, यानी एक्स बराबर चौदह आ गया। और दोनों पिता और पुत्र का आयु निकालना है, तो फादर कितना हो गया, पिता बराबर थ्री एक्स, तीन गुना चौदह फोर्टी टू, और पुत्र कितना हो गया एक्स बराबर थ्री, सॉरी वन इंटू चौदह बराबर चौदह। हो गया आंसर क्लियर दोस्त? इस तरह से आपके पास जो भी किताब हो इसमें प्रैक्टिस कीजिए। क्या है, जो सवाल आपको दे रहे हैं सवाल को आप आगे पीछे करके देखने की कोशिश कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत मजा आएगा दोस्त। जितना सवाल पे प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतरीन होगा। और हम चूंकि आपको हर सवाल को प्रोसेस में बना के दिखाए हैं इसलिए कि ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इसी में क्या होगा, आपका कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट कर लीजिएगा तो यही आपका जल्दी बने लगेगा दोस्त। जो सवाल पाँच आपको हमको समझाने में पंद्रह मिनट बीस मिनट लगे रहा है, अगर आप वो ध्यान से बनाएंगे तो पाँच सवाल बनाने में मुश्किल से दो मिनट लगेगा आपको दोस्त। दो से तीन मिनट मैक्सिमम लगेगा पाँच सवाल बनाने में, मैक्सिमम लगेगा तीन मिनट, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा दोस्त। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सेक्शन के साथ। जय हिंद दोस्त।